Class 10 science lesson 1 chapter 1 में हमने वायु में मैग्नीशियम रिबन को जलाया था संयोजन अभिक्रिया के लिए, लेकिन जलाने से पहले हमने मैग्नीशियम रिबन को क्या किया था? साफ किया था। क्यों साफ किया था, आइए देखते हैं। ये आपका मैग्नीशियम रिबन है और इस मैग्नीशियम रिबन को क्या किया हमने कि जलाने से पहले इसको हमने रेजमाल से अच्छी तरीके से साफ किया था, sand paper से, और साफ करने के बाद फिर हमने इसको इस तरीके से जलाने का प्रयास किया और ये श्वेत ज्वाला के साथ इस तरीके से जला और श्वेत चूर्ण हमको मिला था। सवाल यह है कि वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया गया? इस मैग्नीशियम रिबन को क्या किया, वायु में जलाने से पहले क्या किया गया, इसको साफ किया गया। अब इसका जो कारण वो ये है कि जो मैग्नीशियम रिबन है वो किसका बना है? शुद्ध रूप से मैग्नीशियम धातु का बना है। और मैग्नीशियम क्या करता है कि वायुमंडल की ऑक्सीजन से क्रिया करके, ये बहुत, आ, क्रियाशील धातु है मैग्नीशियम, तो अगर ये शुद्ध रूप से मैग्नीशियम है, प्योर मैग्नीशियम है, तो ये आपका मैग्नीशियम रिबन के रूप में है और ये वायुमंडल की ऑक्सीजन से क्रिया करके इस रिबन की ऊपरी सतह के ऊपर मैग्नीशियम ऑक्साइड की एक सुरक्षा परत बना लेगा। और मैग्नीशियम ऑक्साइड की जब एक सुरक्षा परत इसके ऊपर बन जाएगी तो ये परत क्या करेगी कि इसके नीचे जो शुद्ध मैग्नीशियम है उसको आगे क्रिया करने से रोकेगी। क्या हुआ हम समझे कि जो मैग्नीशियम हमारा है, ये जो रिबन है इसमें शुद्ध मैग्नीशियम है, ठीक है, शुद्ध मैग्नीशियम है। अब जब आपने इसको हवा में, हवा में लाए तो वायुमंडल की जो ऑक्सीजन है वो क्या करेगी, इससे क्रिया करेगी और इस पर मैग्नीशियम ऑक्साइड की क्या करेगी, एक परत बना लेगी। तो जो परत यहां पर बन जाएगी जिसको हम सुरक्षा परत कहते हैं, तो ये जो परत इसके ऊपर बन जाएगी, अब वो मैग्नीशियम इसके नीचे सुरक्षित तो है लेकिन वो कहां है, इस सुरक्षा परत के नीचे है। और आपको अब क्या करना है, वायु में उसे जलाना है। तो आपको चाहिए शुद्ध मैग्नीशियम। तो आपने क्या किया, sand paper या रेजमाल से आप उसको रगड़ेंगे। तो अगर हमें उसे जलाना है या उसका दहन करना है तो हमें रेजमाल या sand paper से पहले उसकी सतह पर बनी ये मैग्नीशियम ऑक्साइड की जो परत है, इसके ऊपर जो मैग्नीशियम ऑक्साइड की परत बन जाती है, उस परत को क्या करना पड़ेगा, साफ करना पड़ेगा। और जब हम उसकी परत को साफ कर देंगे और फिर जो है हम उसको आ, वायु में उसका दहन करना चाहेंगे या उसे जलाना चाहेंगे तो फिर वो इस तरीके से श्वेत लोह के साथ जलेगी और ये आपका यहाँ पर जलने के पश्चात श्वेत चूर्ण के रूप में मैग्नीशियम ऑक्साइड भी प्राप्त होगा, जो संयोजन अभिक्रिया है। तो हमने समझा कि वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को सिर्फ इसलिए साफ किया जाता है क्योंकि मैग्नीशियम रिबन जो है वो प्योर मैग्नीशियम रिबन है, तो वो क्या करेगा, एक अत्यधिक क्रियाशील धातु है, तो वायुमंडल की ऑक्सीजन से क्या करेगा, क्रिया करके इस मैग्नीशियम रिबन की सरफेस के ऊपर मैग्नीशियम ऑक्साइड की एक सुरक्षा परत बना लेगा और ये परत उस मैग्नीशियम को दबा देगा नीचे। ठीक है, इसके नीचे शुद्ध मैग्नीशियम है। अब हमें जब उसका वायु में दहन करना है मैग्नीशियम रिबन का, तो हमें वो शुद्ध मैग्नीशियम चाहिए, तो हम क्या करते हैं, उसको रेजमाल से रगड़कर साफ करके sand paper से उसकी सतह पर बनी हुई जो मैग्नीशियम ऑक्साइड की ऊपरी परत है उसको हम साफ कर देते हैं और फिर उसको दहन के लिए उपयोग में लाते हैं। धन्यवाद।